हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज की वीडियो हम लोग 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट Reasoning के क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो में जो भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, सबसे पहले आप वीडियो पॉज करके खुद ट्राई करना, क्योंकि अपने से ट्राई जो करेंगे तो आपका लॉजिक और भी क्लियर होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। आप इनमें से अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाली है। देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, यहाँ पे नेम का कोड लिखा गया है एम जेड एल डी, ठीक है। तो किसका कोड, क्लेम का कोड आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें एन ए एम ई का कोड क्या लिखा जा रहा है, एम जेड एल डी, ठीक है। तो एन से एम जाने के लिए हमें क्या करना होगा, माइनस वन करना होगा, ठीक है। लॉजिक क्या है, माइनस वन, ठीक है। यहीं पे ए में से अगर माइनस वन करेंगे तो जेड हो जाएगा, एम में से माइनस वन करेंगे तो एल हो जाएगा, और ई में से माइनस वन करेंगे तो ये डी आपका होने वाला है। तो यहीं पे अगर हम ट्राई करें क्लेम का क्या लिखेंगे, ठीक है, इसी लॉजिक पे, ठीक है। तो क्लेम का अगर हम लिखेंगे तो ई का माइ ई से, सी से माइनस वन करेंगे तो ये बी हो जाएगा, एल से माइनस वन करेंगे तो ये के हो जाएगा, ए से माइनस वन करेंगे तो जेड हो जाएगा, और आई से माइनस वन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा, और एम एम से एम से माइनस वन करेंगे तो एल हो जाएगा, ठीक है। बी के Z H L, B के जेड एच एल, यानी कि ऑप्शन वन आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर होने वाला, बी के जेड एच एल, ठीक है। लॉजिक क्लियर है। यहाँ पे एन में से माइनस वन किया तो एम हो गया, ए से माइनस वन किया तो जेड हो गया, एम से माइनस वन किया तो एल हो गया, और ई से माइनस वन किया तो डी हो गया, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन नंबर टू। इस टाइप का क्वेश्चन जो है SSC का फेवरेट है, क्योंकि SSC इस टाइप का क्वेश्चन ज़रूर पूछता है। अब इसमें देखें कि परिवार दिया गया है, दूसरे पे समुदाय है, तीसरे पे सदस्य, चौथे पे मोहल्ला और पांचवें पे देश है। इसको क्या करना है, सार्थक क्रम में व्यवस्थित करना है। पहले खुद से आप लोग ट्राई करिए, मैं तो आप यहाँ पे सॉल्व करा ही रहा हूँ। तो अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपका क्या आता है, परिवार आता है। तो परिवार पहले, पहले परिवार नहीं, पहले सदस्य आपका आता है, ठीक है। सबसे पहले सदस्य आएगा, तो सदस्य कितने नंबर पे, तीन नंबर पे है। फिर सदस्यों से मिलके क्या बनता है, परिवार बनता है, और परिवार एक नंबर पे है तो एक नंबर लिख दिए। और परिवारों से मिलके क्या बनता है, समुदाय बनता है, ठीक है। तो समुदाय आपका दो नंबर पे हो जाएगा, दो नंबर पे है तो दो नंबर यहाँ लिख देंगे, ठीक है। समुदाय के बाद समुदायों से मिलके क्या बनता है हमारा, मोहल्ला बनता है। तो मोहल्ला कितने नंबर पे है, चार नंबर पे है, तो यहाँ पे चार लिख देंगे। और कई मोहल्ले मिला के क्या एक देश का निर्माण करते हैं, जो कि पाँचवें नंबर पे है तो पाँच हो जाएगा, यानी तीन एक दो चार पाँच, तीन एक दो चार पाँच, तीन एक दो पाँच चार यहाँ कर दिया तो ये गलत है, तीन एक दो चार पाँच, ठीक है। डी ऑप्शन में ये आपको दिख रहा है, तीन एक दो चार पाँच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें तो आपका यहाँ पे एट्स का संबंध, एट का जिस संबंध जिस प्रकार पाँच सौ बारह से है उसी प्रकार नौ का संबंध किससे होगा। तो अगर कुछ लोग लॉजिक ट्राई करेंगे कि इसमें अगर हम इसके डिजिट को जोड़ देते हैं पाँच एक छः दो आठ, तो ये आ जाता है आठ, लेकिन कोई भी ऑप्शन इसमें आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसको जोड़ने पे नौ आए, तो ये तो लॉजिक फेल हो गया। अब एक नया लॉजिक हम ट्राई करेंगे। एट का अगर हम क्यूब कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पहुँच जाएंगे। एट का क्यूब होता है पाँच सौ बारह, और अगर यहाँ पे हम नाइन का क्यूब करें तो ये होता है आपका सेवन टू नाइन। आपको कम से कम पच्चीस तक का स्क्वायर तो याद होना ही चाहिए, ठीक है। पच्चीस तक का आपको स्क्वायर याद रहेगा तो क्वेश्चंस आप बहुत जल्दी कर पाएंगे लॉजिकल Reasoning के। तो इसका आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सात सौ उनतीस, यानी कि option C. Next question number four, यहाँ पे देखेंगे पोलाइट को लिखा जा रहा है E T I L O P, ठीक है। लॉजिक देखेंगे किस तरीके से इसको लिखा जा रहा है, P O L I T E को लिखा जा रहा है E T I L O P, ठीक है, ये चीज़ लिखा जा रहा है। अब लॉजिक देखेंगे कि किस तरीके से लॉजिक फॉलो हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए ई है तो ई को यहाँ पे कर दिया, टी यहाँ पे है तो टी को यहाँ पे कर दिया, आई यहाँ पे है तो आई यहाँ आ गया, एल यहाँ पे है तो एल यहाँ पे आ गया, ठीक है। इसी तरीके से पी ओ को भी इसने ओ पी लिख दिया है। अब इनमें से हमें ट्राई करना है कि कौन सा ऑप्शन जो है इस लॉजिक को फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे बी है तो यहाँ पे बी आ गया, ठीक है। यहाँ पे ओ है तो यहाँ ओ होना चाहिए, जबकि यहाँ आर है, तो ये तो ऑप्शन आपका फेल हो गया। अब देखेंगे C H A R T को क्या लिख रहा है, तो यहाँ पे, यहाँ पे टी है तो यहाँ पे टी लिख दिया, यहाँ पे आर है तो आर लिख दिया, यहाँ पे ए लिखा गया है तो ए यहाँ पे आ गया, ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है। यहाँ पे एच है तो यहाँ सी लिख दिया इसने, क्या होना चाहिए, एच होना चाहिए, तो ये भी आपका फेल हो गया। सी ऑप्शन अगर हम ट्राई करेंगे तो यहाँ पे ई है तो ई यहाँ पे आ गया, एल यहाँ पे है तो एल यहाँ पे आ गया, जी यहाँ है तो जी यहाँ पे है, ठीक है, एन यहाँ पे है तो एन को यहाँ पे कर दिया, आई यहाँ पे तो आई यहाँ पे आ गया, और एस यहाँ पे है तो एस यहाँ पे आ गया। यानी ये पूरा कंप्लीटली आपका जो है लॉजिक को फॉलो कर रहा है। इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन टू बिल्कुल राइट आंसर होने वाला है। करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन टू। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे, लेखक का संबंध जिस प्रकार पेन से है उसी प्रकार डॉक्टर का संबंध किससे होगा। तो लेखक क्या करता है, पेन से लिखाई करता है, लिखने का काम करता है। तो डॉक्टर क्या करता है, अस्पताल से लिखने, अस्पताल उसके काम का है नहीं है, वार्ड उसके काम का नहीं है, औषधालय उसका अस्त्र नहीं है, उसका हथियार क्या है, स्टेथोस्कोप, ठीक है। डॉक्टर के पास स्टेथोस्कोप तो होना ही चाहिए, ठीक है। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा option two. Next question number six की बात करें, ए डी आई पी को क्या लिखा जा रहा है, डी जी एल एस लिखा जा रहा है। तो बी ई जे क्यू को क्या लिखा जाएगा, तो यहाँ पे देखें अगर हम ए डी आई पी को क्या लिखा जा रहा है, डी जी एल एस, ठीक है। ए से डी तक हमें जाने के लिए क्या करना होगा, ए के बाद बी सी डी यानी कि प्लस तीन किया जा रहा है। डी से जी तक जाने के लिए भी प्लस तीन करना पड़ेगा, आई से एल जाने के लिए प्लस तीन, पी से एस जाने के लिए भी प्लस तीन ही करना पड़ेगा। तो लॉजिक क्या है, सभी हमें हम तीन जोड़ना है। तो किसका हमें लिखना है, B E J Q. B में प्लस तीन जोड़ कर जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, बी के बाद सी डी ई, ठीक है। ई में प्लस तीन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, एफ जी एच।
जे में प्लस तीन जोड़ेंगे तो के एल ओ, ए के एल एम, ठीक है, सॉरी जे के बाद के एल एम तीन जोड़ेंगे तो एम हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से क्यू में तीन जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, आर एस टी, तो यानी कि E H M T. E H M T किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन टू आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ई एच एम टी, ठीक है, बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका जो है राइट होने वाला है, ठीक है। तो अगर हम इस डायग्राम को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे तो देखेंगे कि सबसे पहले हमें यहाँ क्या बनाना है, इसको पूरा करना है, ठीक है। उसके बाद ये लाइन खींचनी है, इसको बनाना है, फिर यहाँ से टेंजेंट लाइन खींचनी है और इसको हमें मिला देना है। और देखेंगे ये जो दो ट्रायंगल हैं इनसे क्या बाएं साइड वाले ट्रायंगल में ही तो वृत्त है, तो बाएं साइड वाले में हमने वृत्त रख दिया, ठीक है। अब देखेंगे कौन सा ऑप्शन इस टाइप का बनाया गया है। तो पहला ही ऑप्शन अगर हम चेक करेंगे तो पहला ही ऑप्शन जो है इसी टाइप का है। देखिए ये लाइन है, ये सर्कल इधर है, ठीक है। तो यानी पहला ही ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, इसमें हिडन एम्बेडेड डायग्राम आपको बताना है कि कौन सा जो है इसमें एम्बेडेड है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे ध्यान से तो इस डायग्राम को हमें क्या करना है, ढूंढना है। तो पहले वाले में अगर हम देखेंगे तो कहीं भी नहीं दिख रहा है, दूसरे वाले में ट्रायंगल एक सिंपल ट्रायंगल दिख रहा है, बाकी कुछ नहीं है, तीसरे में कुछ नहीं है, चौथे में अगर देखें तो यहाँ पे आपका जो है ये हिडन है, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर होने वाला है option four. Next question number nine paper folding cutting का है। देखेंगे बहुत ध्यान से इनको आपको देखना है कि किस टाइप का आपका इसमें डायग्राम बनने वाला है, ठीक है। पहले ये यहाँ पे सर्कुलर पेपर है, सर्कुलर पेपर यहाँ पे आपको एक दिया गया है और इसको क्या किया गया, पहले आधे पे मोड़ा दिया, मोड़ दिया गया, फिर इसको चौथाई पे मोड़ा गया है। उसके बाद एक पेरीफेरी पे कट किया जा रहा है और यहाँ पे एक कट किया जा रहा है, एक यहाँ पे ट्रायंगल कट किया जा रहा है, ठीक है। अब अगर इसको हम ओपन करेंगे, कंप्लीट करते हैं सबसे पहले, तो ये आपका बनने वाला है और ये जो है आपका डायग्राम यहाँ कंप्लीट होगा। ये यहाँ पे एक ट्रायंगल होगा, ये एक यहाँ पे ट्रायंगल होगा। अगर हम इसको कम्प्लीटली खोलेंगे तो यहाँ पे एक बनेगा, यहाँ पे एक बनेगा और यहाँ पे एक बनेगा, ठीक है। और पेरीफेरी पे तो होंगे ही, ठीक है। तो जो ये बीच का आपका बन रहा है, ये बीच वाला पोर्शन बन रहा है, ये कैसा बनना चाहिए, इस तरीके से आपको हॉरिजॉन्टली बनना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे आपका बनना चाहिए वर्टिकली।
तो ये वर्टिकली आपका बन गया, ठीक है। अब इसमें देखिए, इन दोनों में कन्फ्यूज़न आप लोगों को हो रहा होगा। तो इसमें देखिए ये क्या किया है, इसमें बनाया है इस तरीके से। हमारा क्या चाहिए, हॉरिजॉन्टल चाहिए, तो हॉरिजॉन्टल ऑप्शन बी में है, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट राइट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, दिए गए विकल्प में से लुप्त संख्या ज्ञात करना है, तो चार तीन पाँच और आठ दिया गया है, आठ दो आठ और एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। इसी तरीके दो दो क्वेश्चन मार्क सिक्सटी एट दिया गया है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे चार तीन सात और पाँच बारह, बारह में पाँच से गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, साठ आ जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे करें आठ दो दस, आठ अट्ठारह, अट्ठारह में पाँच से गुणा करेंगे तो ये नाइन्टी होगा, जो कि यहाँ पे एक सौ अट्ठाईस दिया गया है, यानी कि ये लॉजिक तो फेल हो गया। अब देखते हैं गुणा करते हैं, चार तीन बारह, बारह पचे साठ, ये तो आपका आ गया। फिर आठ दूनी सोलह, सोलह बटे एक सौ अट्ठाईस, ये भी सही है। अब यहाँ पे दो दूनी चार, चार आ गया, चार में किससे गुणा करें कि ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी एट हो जाए। तो ये फाइंड आउट किससे होगा, x is equal to sixty eight बटे फोर, यानी कि कितना, सत्रह, सत्रह किसमें है, ऑप्शन वन में है, ठीक है। तो इसका आपका करेक्ट आंसर क्या जो है, क्या हो जाएगा, ऑप्शन वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये टोटल दस क्वेश्चन आज की वीडियो में आप लोगों के लिए थे, और ये क्वेश्चंस आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि ये टॉपिक जो है सेलेक्टेड हैं, रिपीटेडली क्वेश्चंस इन पे बनते हैं। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें। Thank you.